नमस्कार दोस्तों, smart horticulture tips चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो हमारे ब्रांच निकालने और स्पर फॉर्मेशन के लिए प्रयोग किया जाता है, जिसको हम notching कहते हैं। दोस्तों, notching जैसे कि मैंने बताया क्यों की जाती है, नई ब्रांच निकालने के लिए या नए बड्स जो आंख है, स्लीपिंग आईज है, उनको खोलने के लिए जो है notching का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, notching कैसे की जाती है, क्यों की जाती है, आइए चले देखते हैं हम कैसे notching की जाती है। ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा पेड़ है, इसमें एक भी ब्रांच नहीं है। ये लगभग 10 फीट ऊपर है। ये देखिए, आप देख सकते हैं एक भी ब्रांच नहीं। तो मैंने इसमें नॉच किया है बीच बीच में, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा उसका क्या रिजल्ट रहा है। जो इस तरह के जो पेड़ है आजकल नर्सरी में तैयार किए जा रहे हैं, तो उसमें कोई ब्रांच ही नहीं होती, तो ब्रांच निकालने के लिए जो है हम notching करते हैं। तो मैं आपको इस पेड़ में भी दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमने यहाँ पे notching की थी। ये देखिए, ये हमने कट लगाया था थोड़ा सा बाहर, और यहाँ पे जब भी सेब का प्रेशर बना तो ये यहाँ से ब्रस्ट हो गया ये आपको बाहर के लिए। ये देखिए, मैं आपको चारों तरफ से दिखाऊंगा। ये देखिए, इससे नीचे भी हमने नॉच किया था। ये देखिए, ये कट लगाया था हमने। और देखिए, मैंने इससे थोड़ा ऊपर दो ढाई फीट पे और नॉच किए थे, notching की थी। ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे नई ब्रांच यहाँ से निकलने के लिए तैयार है। ये देखिए, ये देखिए, चारों तरफ से मैंने किया था, आपको दिखा दूं मैं थोड़ा दूर से शॉर्ट। ये चारों तरफ से मैंने नॉच किया था, ये यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से और यहाँ से। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ से भी नॉच किया था, यहाँ ऊपर वाले पे भी नॉच किया है। तो दोस्तों, ये आप भी कर सकते हैं, खुद notching कर सकते हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल टेक्निक नहीं है। ये आइए देखते हैं notching कैसे की जाती है और notching करते समय किन बातों का ध्यान रखा जाता है।
दोस्तों, यहाँ मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि notching किसमें की जाती है। notching आप उन पेड़ों में की जाती है, उन एप्पल ट्रीज में की जाती है जो एक से लेके पाँच छः साल तक होते हैं। इन ट्रीज में जो है ब्रांच निकालने के लिए notching की जाती है। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मेरा इस साल का ट्री है। ये देखिए, काफ़ी लंबा है, ये देख सकते हैं आप, लगभग सिक्स फीट का अब ये ट्री है। आप आप देख रहे हैं इसमें कोई भी ब्रांच नहीं है और ये इसी साल का लगाया हुआ है। तो दोस्तों, मैं ये चाहता हूँ कि इस ट्री में जो है ब्रांचेस एक गैप में निकले। तो दोस्तों, उसके लिए हम क्या करते हैं, notching. तो देखते हैं दोस्तों notching कैसे करते हैं। ये देखिए, जैसे ये बड है, इसके ऊपर से हम इसमें पहले थोड़ा सा ऊपर हम एक सीधा कट लगाएंगे इस तरह से, यूं करके। उसके बाद हम ऊपर से तिरछा कट लगाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा जो नाइफ है थोड़ा तिरछा है, आप ऐसे लगाएं, यानी कि इसके ऊपर से आपने जो स्किन हटानी है, ये देखिए जैसे मैंने ये लगाया। अब आप यहाँ थोड़ा सा ध्यान दें, जब आप notching करते हैं, notching जो है स्किन के नीचे जो लेयर्स है वो जिसे कैम्बियम लेयर कहते हैं, जिसमें कि हमारा सेप चलता है, तो वहां तक आपका करना चाहिए। दरअसल बेसिकली इसका काम होता है कि हमने ये कट लगा के नॉच करके उस सेप को रोकना है और जो हमारी स्लिपिंग बड्स है इसको ओपन करना है, ताकि जो सेप का प्रेशर यहाँ पे इस बड्स पे आए और ये यहाँ से बाहर ब्रांच के रूप में निकले। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात है, जब हम notching करते हैं थोड़ा सा जो ये आइज है, आँख है हमारी, बड है, इससे थोड़ा सा बाहर तक इसको नॉच करें और दूसरी तरफ भी ऐसे ही है जैसे मैंने किया है, ये देखिए। तो इससे क्या होता है, जैसे ही यहाँ से नीचे से सेप चलेगा तो ये बाहर यहाँ रुक जाएगा। अब यहाँ रुकेगा, दोनों तरफ से यहाँ भी रुकेगा, तो ये इस आंख पे प्रेशर डालेगा, जिससे कि ये आंख बाहर जो है ब्रांच के रूप में निकलेगी। या बड़े पेड़ों में जो होता है ऐसे करेंगे तो आप तो बीमा वहाँ पे डेवलप हो जाएगा। तो इसी तरह आप भी notching कर सकते हैं। इसी तरह जैसे हमने एक साइड किया है, अब आप चाहते हैं कि दूसरी तरफ इसमें ब्रांच निकले, तो आप जहां से ब्रांच चाहते हैं वहां पे मैंने आपको बताया, एक बार फिर हम करेंगे।
इस तरह से सीधा कट लगाएँगे पहले, उसके बाद हम इसको थोड़ा सा तिरछा काटेंगे। ये देखिए, इस तरह से आप notching कर सकते हैं। तो दोस्तों, notching आप खुद कर सकते हैं। साइंटिफिक मैंने रीज़न आपको बताया क्यों notching की जाती है, कैसे उसमें ब्रांच बाहर निकलती है। जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया है, कैम्बियम लेयर जो एक ब्रांच में कई तरह की लेयर्स होती है, जो पहली लेयर स्किन के बाद जो दूसरी लेयर होती है कैम्बियम लेयर होती है, जो हमने, हम यहाँ दिखाऊँगा मैं आपको। ये जो कट लगा है कैम्बियम लेयर तक कट लगा है, क्योंकि कैम्बियम लेयर में जो हमारा सेप चलता है, अगर वो कटनी चाहिए तभी आपका वह सेप रुकेगा। जब आपका सेप रुकेगा तो आसपास जो है यहाँ पे वो इकट्ठा होना लगेगा। इकट्ठा होने के बाद जो क्या है, जो ये यहाँ पे जो बर्ड्स था, स्लीपिंग बर्ड्स, स्लीपिंग आईज जिसको हम बोलते हैं, तो उस पर प्रेशर पड़ेगा। जब प्रेशर पड़ेगा तो ये बाहर की ओर नई shoots निकल आएँगे, नई ब्रांच निकल आएगी, नए फ्रूटिंग्स पर निकल आते हैं। तो दोस्तों, आप भी अगर ऐसी प्रॉब्लम है आपके पेड़ों में भी कि आप उसमें जो है ब्रांचेस कम है, तो आप notching करके नई ब्रांच उसमें निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का विषय notching. अगर दोस्तों आपको मेरा ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, ताकि जो ये इस तरह की नॉलेज सभी तक पहुँचे। बहुत से बागवानों को इस तरह की प्रॉब्लम आती है, ताकि वो भी अपनी प्रॉब्लम का निदान कर सके। और हमारा यूट्यूब चैनल भी है, आप उस पर भी आप देख सकते हैं मैं बागवानी से संबंधित वीडियो, जिसका नाम है, हमारे चैनल का नाम है smart horticulture tips. आप जाइए, सब्सक्राइब करिए, देखिए नए नए वीडियो, नई नई जानकारी हम उस पर डालते हैं। Thank you.